जय हिंद दोस्तों, जैसा कि OROP 3 की घोषणा संसद में हो गया है, बजट हो गया है, कैबिनेट अप्रूवल सारी चीज हो गई है, लेकिन अब होना क्या बाकी। अब मैं आज बात करूंगा ये कब से लागू है, एरियर कितना मिलेगा, मिलेगा या नहीं मिलेगा, बहुत सारी चीजें। जैसे कि हम मानते हैं कि अगस्त के महीने में आपको बढ़ी हुई पेंशन का लाभ जरूर मिल सकता है। और प्रेडिक्टेड टेबल जो आपके सामने है उसके बारे में बात करूंगा। सबसे पहले OROP 3, जैसा कि लोकसभा में माननीय रक्षा राज्य मंत्री ने इसका जवाब दे दिया कि सारी चीज ओके है। और बात अभी ये हो रही है कि बिल्कुल टेबल भी तैयार हो रही है, कभी भी इसलिए इसकी घोषणा संभव है। OROP 2 में बढ़ोतरी कम दिखी थी, लेकिन वो OROP 3 में शायद आपको अच्छी बढ़ोतरी दिख सकती है, कहीं ना कहीं कुछ इसमें बदलाव हो रहा है। अब मैं बोर्ड पे आता हूं। जैसा कि पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था कि OROP का पास्ट क्या रहा है, माननीय प्रधानमंत्री जी ने इसका एक पॉलिसी जारी किया है और पॉलिसी 7/11/2015 के हिसाब से OROP 1 का आपका रिवीजन बताया, 2 का बताया, अब 3 का रिवीजन। तो 3 का रिवीजन के लिए 30 जून 2024 तक के जो रिटायरीज हैं, अभी ध्यान से सुन लें, बहुत सारी फौज 28 से 30 लाख है, मुश्किल से 10-15 हजार लोग इसको देखते होंगे, लेकिन जरूर आप एक दूसरे के लिए आज शेयर कर सकते हैं। और बाकी OROP 2 से 3 में क्या बदला हुआ है, 1 से 2 में क्या बदला हुआ है, इसके साथ 30 जून 2024 तक जो भी रिटायर्ड हैं उनको इसका लाभ मिलेगा, लेकिन प्रीमेच्योर रिटायरीज को लाभ नहीं मिलेगा। और 2023 सितंबर में वॉलंटियर मेडिकल ग्राउंड पे आए उनको भी लाभ नहीं मिलेगा। यानी जो पिछले सभी को लाभ मिलेगा, चाहे वो प्रीमेच्योर 1 जुलाई 2014 से पिछले वाले जो प्रीमेच्योर वाले हैं उनको लाभ मिलेगा, उनको 1 का मिला, 2 का मिला, 3 का मिला। लेकिन पीएमआर वालों के लिए सबसे बड़ा झटका, ये झटका आपको अगली OROP में जब आप जाओगे या और आगे 10-15 साल बाद आपकी बेसिक पेंशन में बड़ा डिफरेंस नजर आएगा, तब आपको पता चलेगा। और इसमें बेस ईयर 2023 माना जाएगा और एवरेज, मिनिमम और मैक्सिमम आर्मी, Airforce और Navy का बिल्कुल लेंथ ऑफ सर्विस और रैंक के हिसाब से इसका एवरेज निकाला जाएगा बिल्कुल दोस्तों। और अब मैं बात करूंगा, इसमें एरियर नहीं मिलेगा, बिल्कुल एरियर नहीं मिलेगा। और एरियर के ऊपर सबसे बड़ी जानकारी मैं आपको एक बात बताता हूं, थोड़ा ध्यान से सुनना। एक जवान, एक जेसीओ लेफ्टिनेंट है, वो 30 जून 2019 को रिटायर्ड होता है। कब होता है? 30 जून 2019 को रिटायर्ड होता है। अभी वाला लेफ्टिनेंट है 35,800 पेंशन ले रहा है और रिटायर्ड होता है वो 30/6/2019 को रिटायर्ड होता है। और 1 जुलाई 2019 को उसकी पेंशन इकतालीस हजार दो सौ हो जाती है बेसिक। अब आप देखिए कितना अंतर है, पैंतीस छह सात का और डीए मिला के दस हजार का अंतर है, है बिल्कुल बात सही है। अब वो लगातार इसका फायदा ले रहा है। एक भाई एक महीने बाद रिटायर्ड होता है, यानी 31 जुलाई 2019 को रिटायर्ड होता है। अब उसको इसमें शामिल नहीं किया गया है, अब उसको इसमें OROP 3 में शामिल किया जाएगा, यानी 5 साल एक महीना लेट रिटायर्ड आया तो 5 साल तक वो दस हजार रुपए पर मंथ के हिसाब से सफर करता है। दस हजार पर मंथ यानी एक लाख बीस हजार एक साल के होते हैं, और बारह पंजे साठ आप देख सकते हो कितना, छह लाख के आसपास ये अमाउंट जा रहा है, छह लाख के आसपास अमाउंट जा रहा है। तो ये है पॉलिसी का सबसे बड़ा ड्रॉबैक इसमें कि आप ये इसी तरीके, क्यों इसका बीच का एरियर नहीं मिलेगा, नो एरियर बिटवीन एक सात दो हजार उन्नीस से तीस छह दो हजार चौबीस, जिस दिन पेंशन रिवीजन होगा। तो जैसे कि अभी जो लोग 1 जुलाई 2024 को कंसीडर किए जाएंगे, पीछे नहीं हुए, भले 2019 के अगस्त के बाद 20 में, 21 में, 22 में, 23 में कभी भी आए, उन्हें कोई भी लाभ नहीं मिलना है। उनको जो भी लाभ मिलेगा वो एक सात दो हज़ार चौबीस ऑनवर्ड होगा। यानी जब भी इसकी घोषणा 1 जुलाई के बाद होती है और इंप्लीमेंट होता है तो उस पीरियड का ही आपको एरियर मिलेगा। जैसे कभी अगस्त में होगा तो वो 2 महीने का एरियर मिल जाएगा बस। ये बहुत बड़ा नुकसान वाली बात है। और टर्म्स एज पर पॉलिसी यानी 7 नवंबर 2015 की पॉलिसी है। और जैसे कि टेंटेटिव अभी हम OROP 3 में सिपाही को 20,450 मान के चल रहे हैं, नायक को बाईस हज़ार एक सौ पिचहत्तर, हवलदार को चौबीस हज़ार नौ सौ, पच्चीस हज़ार तीन सौ, नायब सूबेदार है अट्ठाईस सौ तीस साल का, छब्बीस और अट्ठाईस साल का सत्ताईस हज़ार छः सौ और अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ, सूबेदार तीस और बत्तीस साल का है बत्तीस हज़ार और तैंतीस हज़ार, सूबेदार मेजर चौंतीस से पैंतीस हज़ार पाँच सौ और लेफ्टिनेंट का तैंतालीस हज़ार पाँच सौ और कैप्टन का फोर्टी सिक्स टू फिफ्टी के आसपास, इसके आसपास फिगर रहने वाले हैं। तो दोस्तों आ, दोनों वीडियो को मैं कंक्लूजन करूं तो आपने देखा होगा कि OROP में क्या-क्या बदलाव हुआ है। प्रीमेचर को अभी बंद कर दिया गया है, OROP 2 में कंसीडर नहीं किया गया, OROP 3 और आगे भी कंसीडर नहीं किया जाएगा। हर 5 साल इसका बदलाव होगा। जब बदलाव जिस दिन से होगा उसी दिन से आगे का एरियर है, बीच के पीरियड का आपको खामियाजा ना भुगतना पड़ेगा। ये पॉलिसी है और इसकी और कोई पॉलिसी में अभी बदलाव नहीं है। OROP 3 की घोषणा आप समझ सकते हो, लोकसभा में एक सॉलिड क्वेश्चन आंसर में क्लियर कर दिया है, सब कुछ हो गया है। 3 जुलाई को घोषणा होनी थी, अभी कभी भी जैसे ही टेबल तैयार हो जाएगी हो जाएगा घोषणा। बाकी इसके ऊपर जो भी खबरें चल रही हैं आपके सामने अपडेट आते ही होंगे। धन्यवाद।